हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन के लेडीज सॉक्स, जिसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की वूल ली है, टेन नंबर सिलाई ली है और देखिए इसको मैंने छः और सात नंबर दोनों के लिए बनाया है। दोनों को इजीली आ जाएगा और इस डिजाइन से आप इसको छोटा या बड़ा दोनों कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ नौ डिजाइन डाली है, तो आप इसको आठ डिजाइन डाल के छोटा बना सकते हैं और दस डिजाइन डाल के इसको बड़ा बना सकते हैं। इस तरह से आप छोटा और बड़ा दोनों बना सकते हैं। और देखिए यहाँ पे मैंने टेन नंबर सिलाई ली है। तो सबसे पहले हम इसमें फंदे डालना स्टार्ट करेंगे। तो फंदे हम देखिए डबल वूल से ले रहे हैं और सिंपल फंदे ले रही हूँ, आप चाहें तो डिजाइनर फंदे भी ले सकते हैं। इस तरह से एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, इस तरह से हम यहाँ पे फिफ्टी टू फंदे डाल के कंप्लीट करते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने फिफ्टी टू फंदे ले लिए हैं, बावन फंदे। अब देखिए हम यहाँ पे बॉर्डर बनाएंगे। तो यहाँ पे एक उल्टे और एक सीधे का बॉर्डर बना रही हूँ मैं, आप चाहें तो कोई और भी बॉर्डर बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले एक फंदा सीधा, बूल आगे, एक उल्टा, बूल पीछे, एक सीधा, बूल आगे, एक उल्टा, बूल पीछे, एक सीधा, बूल आगे, एक उल्टा, बूल पीछे, एक सीधा। इस तरह से पूरी रो बुनते हुए जाना है, एक उल्टा और एक सीधा। ये देखिए इस तरह से। और इसी तरीके से हम उधर से बुनेंगे, जो उल्टा होगा उसको उल्टा, सीधा होगा उसको सीधा, उधर से भी एक उल्टा और एक सीधा। तो इस तरह से हम यहाँ पे करीब दस रो का बॉर्डर बना के कंप्लीट करेंगे। आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो हम बॉर्डर बना के फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने दस रो का बॉर्डर बना के कंप्लीट कर लिया है और देखिए यहाँ पे मैंने सेकंड कलर अटैच कर लिया। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे फिफ्टी टू फंदे हैं, तो ट्वेंटी फाइव हम इधर लेंगे, ट्वेंटी फाइव इधर लेंगे, दो फंदे पे हम जाली डालेंगे। तो यहाँ से हम डिजाइन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए कलर भी मैंने ऐड कर लिया। यहाँ से देखिए अब हम सीधा बुनेंगे, एक दो तीन, इसको हम बिना बुने उतार लेंगे। तीन फंदे सीधे बुने, एक उतार लिया, एक दो तीन, ये उतार लिया, एक दो तीन, इसको उतार लिया, ये देखिए इस तरह से यहाँ पे हम 25 फंदे इस तरह से बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और देखिए बारह,
उसे जीवन का पूरा काव्य कहा। तब क्या यह दावा सही है कि जो महाभारत
ये देखिए इस तरह से यहाँ पे, यहाँ पे 25 फंदे हो गए हैं। अब देखिए यहाँ से हम वूल को आगे करेंगे और देखिए यहाँ पे हम जाली डालेंगे। एक, एक फंदा हम और सीधा बुनेंगे ऐसे, वूल को अपने तरफ करेंगे और यहाँ पे हम वापस जाली डाल देंगे। तो देखिए एक ये इधर आ जाएगा और एक जाली पड़ गई, दो मैंने सीधे बुने और यहाँ पे एक जाली पड़ी और एक ये सीधा आ गया। तो ये बराबर यहाँ पे फंदे आ गए मेरे पास, दो इधर हैं और दो इधर हैं, बीच में दो। अब हम यहाँ से इस फंदे को उतारेंगे और तीन फंदे फिर से हम सीधे बुनेंगे ऐसे, इसको उतार लेंगे। इधर के 25 फंदे ऐसे ही बनाते हुए जाना है जैसे हमने इस साइड के बनाए हैं, इस तरह से। एक, दो, तीन, इसको हमने उतार लिया। एक, दो, तीन, इसको हम उतारते जाएंगे। एक, दो, तीन, इसको हम उतार लेंगे। एक, दो, तीन, इस तरह से देखिए ऐसे। तो यहाँ से काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः डिजाइन इधर पड़ी हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः ही हमारे पास इधर है। तो अब हम यहाँ से देखिए दूसरी रो है ये डिजाइन की, तो इस फंदे को हम उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, दो, तीन, इसको हम वापस फिर से उतार लेंगे उल्टी रो में भी। ये देखिए इसको हम उतार लेंगे। अब देखिए एंड तक हम ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे। तो हम इसको कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं। लास्ट तक मैंने ये रो बना ली है, दो रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए यहाँ से हम तीसरी रो पे आ गए हैं। तो इस फंदे को हम उतारेंगे और तीन फंदे हम फिर से बुनेंगे और ये वाला फंदा हम वापस फिर से उतार लेंगे बिना बुने। ये देखिए इस तरह से
तो महाभारत ऊंचाई भी है और पतन भी। वहीं से वर्तुल से नीचे उतरना शुरू हुआ।
इसको उतारते जाएंगे, तीन सीधे बुनते जाएंगे।
फिर हम खोज रहे और भारत का मन सदा ही पीछे की तरफ़ लगा है, क्योंकि जो ऊंचाई हमने
ऐसे। ये देखिए ये देखिए। अब देखिए यहाँ पे जो जाली वाले फंदे हैं उनको किस तरह से आपको ऐड करना है, इस साइड में ऐड करते जाएँगे। पहले हमने एक रखा था, अब हम ये दो बुन रहे हैं यहाँ पे, और इस फंदे पे हम वापस जाली डालेंगे। एक सीधा बुना तो एक यहाँ पे जाली पड़ गई। अब हम इसको ऐसे सीधा बुन लेंगे। अब देखिए ये वाला फंदा हम इस साइड को ऐड करेंगे तो यहाँ पे हम जाली डालेंगे। ये जाली हमेशा दोनों फंदे के इधर और इधर पड़ेगी, सेंटर में ये दो ही फंदे रहेंगे। इस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, इसको हम उतार लेंगे। पूरी की पूरी रो हमें ऐसे ही बना लेनी है लास्ट तक।
भविष्य की तरफ़ देखता है, बूढ़ा पीछे की तरफ़ देखने लगता है।
तो ये रो हम ऐसे ही बना लेते हैं। ये देखिए लास्ट तक मैंने बना लिया। अब ये डिजाइन की चौथी रो आ गई है। तो चौथी रो पे हम सारे फंदे बुन लेंगे, जो उतरा हुआ फंदा है वो भी हम बना लेंगे। इसका आपको ध्यान रखना है, सिर्फ चौथी रो में हम ये उतरा हुआ फंदा उसको भी हम बना लेंगे। ये देखिए इसको भी हम ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए ऐसे,
असीरिया की सभ्यता खो गई।
ये चार चार रो का डिजाइन है, इसी तरह से आगे कंप्लीट होता जाएगा। तो ये हम लास्ट तक बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ तक ये रो कंप्लीट हो गई और एक डिजाइन डल के ये पूरी हो गई। अब देखिए हम यहाँ से वापस ये ब्लैक कलर लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए इस तरह से अब वापस हम उसी तरीके से बुनेंगे, तीन फंदे सीधे और इसी फंदे को हम वापस फिर से उतारेंगे ऐसे। फंदा चेंज नहीं होगा, पूरी डिजाइन में फंदा यही वाला हमेशा रहेगा ऐसे इस तरह से।
और आश्चर्य की बात यह है कि जब भी कोई सभ्यता नष्ट होती है तो उसके महानगर जहाँ सभ्यता केंद्रित होती पहले नष्ट होती,
ये देखिए तीन सीधे और एक उतार लिया, फिर तीन सीधे
आदिम कबीले बच जाते।
एक उतार लिया।
जिसे आज अगर भारत नष्ट हो जाए और बस्तर के आदिवासी बच जाएँ,
ये देखिए यहाँ तक। अब हम देखिए यहाँ पे तीन फंदे बुनेंगे ऐसे, एक दो और तीन। देखिए तीन बना लिए सीधे। अब वापस बूल आगे किया और ये देखिए इस पे जाली डाली, एक फंदा ऐसे ही बना लिया, बूल को आगे करेंगे। अब ये वाले तीन फंदे इस साइड ऐड होंगे, एक दो तीन।
था ये बस्तर का आदिवासी कैसे समझाएगा?
अब हम वापस फिर से इसी फंदे को हम उतारेंगे, तीन बुनेंगे ऐसे सीधे,
लंदन, बंबई,
पूरी रो हम ऐसे ही बना लेंगे। ये रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए ये दूसरी रो पे हम आ गए हैं, तो यहाँ से हम इस फंदे को उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे और इस वाले फंदे को हम उतार लेंगे बिना बुने। पूरी रो हम ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए तरीका सेम है बनाने का। ये रो हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए ये रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए यहाँ से तीसरी रो हम बुनेंगे, तो सेम तरीके से हम तीसरी रो बुनेंगे। तीन फंदे सीधे, उतरा हुआ वापस उतार लेंगे, फिर तीन सीधे, एक उतार लेंगे, ये वाला ऐसे। इसको हम उतारते जाएंगे, उतरा हुआ फंदा ऐसे। अब देखिए यहाँ से एक, दो, तीन और चार, चार फंदे हमने यहाँ पे बना लिए। वूल को आगे करेंगे, यहाँ पे हम दो फंदे ऐसे बनाएंगे, वूल आगे किया, यहाँ पे जाली डालेंगे, इधर के चार फंदे सीधे बना लेंगे। ये देखिए इसको उतार लेंगे। तो ये रो हम लास्ट तक ऐसे ही बुन लेंगे। ये देखिए ये रो कंप्लीट हो गई। अब हम चौथी रो पे सभी फंदे बुन लेंगे। सिर्फ चौथी रो में हमें सारे फंदे बुनने हैं। ये देखिए इस फंदे को भी बना लिया मैंने उल्टा। लास्ट तक हम ये रो ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने ये दो डिजाइन डाल के कंप्लीट कर ली। तीसरी डिजाइन अब हम फिर से येलो से डालेंगे। फंदे यहाँ पे बराबर बढ़ते रहेंगे। तो हम इस तरह से इसको बना के कंप्लीट करके फिर आपको आगे का दिखाते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे लंबाई इसकी पूरी कर ली और देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नौ डिजाइन डाली है मैंने। अगर आपको बड़ी चाहिए तो आप एक डिजाइन और डाल सकते हैं, छोटी चाहिए तो एक डिजाइन कम कर सकते हैं। तो इस तरह से आपकी बड़ी और छोटी यहाँ से बनके कंप्लीट हो जाएगी। अब देखिए हम यहाँ से ये ब्लैक कलर ऐड करेंगे और इस रो में हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे। हम जाली भी आपका आपको काउंट करके दिखा देते हैं। यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, अठारह जाली पड़ी हुई है। आप इसको काउंट करके भी बढ़ा सकते हैं फंदे। अब देखिए हम यहाँ से एक रो इसी कलर से सीधी बना लेंगे। इस रो में हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे, ऐसे ही इसको बना लेंगे। तो हम सेंटर पे दिखाते हैं आपको। ये देखिए अब हम यहाँ पे सेंटर पे आ गए हैं। तो यहाँ पे देखिए इस पे हम कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे, ऐसे ही इसको हम बना लेंगे इस तरह से। देखिए इस रो में फंदा नहीं बढ़ाया मैंने। जब आप इसका देखिए लंबाई पूरी करने के बाद लास्ट रो जो बनाएंगे उसमें कोई फंदा नहीं बढ़ेगा। तो ये रो हम कंप्लीट करते हैं, उल्टी रो पूरा उल्टा बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने दो रो कंप्लीट कर ली। अब देखिए मेरे पास यहाँ पे अट्ठासी फंदे हैं, अट्ठासी फंदे हैं। तो इसमें से हम आधे फंदे इधर करेंगे, आधे इधर करेंगे। तो यहाँ पे हम चवालीस फंदे इधर ले रहे हैं। ये वाला जो दो फंदे सीधे हैं इसमें से हम एक फंदा इधर कर देंगे, एक इधर कर देंगे। तो टोटल हमारे पास चवालीस फंदे इधर आ रहे हैं। तो यहाँ से हम इन चवालीस फंदों को उल्टा बुनेंगे। इसको हमने उतार लिया, एक को बूल को अपने तरफ किया। अब यहाँ से हम दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे। तो हम यहाँ पे चवालीस फंदे बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये मैंने चवालीस फंदे बना लिए। एक फंदा देखिए इधर कर लिया, एक इधर कर लिया, सेंटर का जो फंदा है। अब देखिए हम यहीं से पलट लेंगे। अब हम एक साइड का यहाँ पे बना के कंप्लीट करेंगे उल्टा उल्टा। तो यहाँ पे देखिए इधर से हमने पलट लिया, यहाँ से हम इसे उल्टा ही इधर से बुनेंगे। ये देखिए ऐसे। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे सात रो बना के ये कंप्लीट करेंगे। दोनों तरफ की चौदह रो बना लेते हैं, फिर हम आगे का आपको दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे चौदह रो बना के मैंने कंप्लीट कर ली। एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात इधर से और सात उधर से। अब देखिए हम इसे पलट लेंगे और यहाँ से हम सभी फंदे बंद कर देंगे इस तरह से। दो का एक करते हुए इनको बंद करना है। तो हम इनको बंद कर लेते हैं। ये देखिए इधर के फंदे मैंने बंद कर दिए। अब देखिए हम यहाँ से बूल को अटैच करेंगे तो इस साइड का भी इसी तरीके से बनाएंगे। तो यहाँ से हमने देखिए बूल लगा ली है और इधर से हम इसे उल्टा बनाएंगे और उधर से भी हम इसको उल्टा ही बुनेंगे।
तो यहाँ पर भी हम चौदह रो बनाने के बाद ऐसे सभी फंदे बंद कर देंगे। उसके बाद हम आगे का आपको दिखाते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैंने दोनों साइड का ये बना लिया है। अब देखिए हम इसे सिलेंगे। तो सिलने के लिए जो सीधा साइड है उसको हम अंदर कर देंगे ऐसे, यहाँ से फोल्ड कर दिया, देखिए इस तरह से। यहाँ से अब हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे यहाँ तक ऐसे। देखिए यहाँ पे अच्छे से टाँक देंगे। यहाँ पे हम जो जैसी रो है उसको हम वैसे ही मिलाते हुए सिलेंगे ऐसे। इस तरह से मैंने इसको यहाँ तक देखिए ऐसे सिल दिया। ये देखिए, अब देखिए हम यहाँ से देखिए इसको इतना ऐसे करके देखिए इसको इधर से फोल्ड करके ऐसे इतना पकड़ लेंगे देखिए, और ऐसे यहाँ से मिलाते हुए इसको हम यहाँ तक सिल लेंगे। पूरा ऐसे ही सिलते जाएंगे। इसको ज़्यादा खींच के नहीं सिलना है, मीडियम सिलते जाना है। ये देखिए ऐसे हम एक बार इसे और चेक कर लेंगे। ये देखिए इतना इसको छोड़ना है ऐसे, जितना ये यहाँ तक इजीली आ जाएगा ऐसे। इधर का इस वाले से ऐसे फोल्ड करके देख लेंगे तो यहाँ से ऐसे हम पकड़ लेते हैं, इतना और सिलेंगे अभी।
अब देखिए हम यहाँ पे पहले ऐसे पक्का कर देंगे ताकि ये खिंचे नहीं। अब यहाँ से इसको हम अलग-अलग सिलेंगे। ये देखिए दोनों साइड का इस तरह से, ये देखिए ऐसे ये कर दिया। अब हम इस साइड का अलग सिलेंगे और इस साइड का अलग सिल देंगे। और देखिए दोनों सॉक्स एक जैसे ही बनेंगे, सेम तरीके से। यहाँ पे हम इसे पक्का करके और कट कर देंगे। इस धागे में हम नॉट लगा देंगे ताकि ये वाला धागा भी ना इसमें से खुले। ऐसे अब हम यहाँ से इसे काट देते हैं और इधर का भी हम इसी तरीके से सिलेंगे। ये देखिए इस साइड का, इसको भी हम यहीं से ऐसे पकड़ लेंगे। ये देखिए ये सिल दिया। यहाँ पे हम इसे ऐसे पक्का कर देंगे और यहाँ से हम वूल को कट कर देंगे। तो देखिए इस तरह से सिल के कंप्लीट हो गई।